नमस्वार दोस्तों रोजना राश्य फल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथे बैल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राश्य से जुड़े सभी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंशके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्त अच्छे डेर शारे शुप कमनाई तो आई दोस्तों इसके साथ बात करते हैं याश में घरों के स्थितिक एच्छे होंगी क्या-क्या यूग बनेंगे और शभी का शराब की राश्य पर क्या होगा कि दिश्यों को लेकर राश्य में आपको सावधन निना होगा और आकिर क काफि अच्छा लेगा तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इस दिन शौमवार का दिन होगा शुक्ल पजा की दूट्थ तित्री बात करें अर्थात अश्मय की दोस्तों ध्यान रहें आप यह शुमे कोई भी शुब और महत्पुन कारिव को भूल से भी ना करें। तो दोस्तों यह शमय रेगा शुबा के 7 बचकर 33 मिट लेकर शुबा के 9 बचकर 10 मिट तक और दोस्तों चेदरमाई दिन बिरिशुब राशी पर शुचार करेंगे। दोस्तों मन जिन उन्ही को मिलती है जिनके शपनों में जान होता है सिर्फ पंखों से कुछ नहीं होता होशले से उडान होती है दोस्तों जिने अकेले चलने का होशला होता है एक दिन उसके पीछे काफिले होते हैं दोस्तों यह सोच है कि पानी में तेरने वाले हमेशा डूपते हैं और किनारे पर खड़े रेने वाले नहीं मगर एशे लोग कभी तेरना भी नहीं शिक पाते हैं दोस्तों क्यों कहते हो कि कुछ बैतर नहीं होता सच तो यह है कि जैसा आप चाहते हैं वेसा नहीं होता कोई तुम्हारा साथ नो देतो चुत्तों गम मत करो खुद से बड़ा दुनिया में कोई हमसबर नहीं होता दोस्तों जब तक तुम दोड़ने का शांस नहीं जुटाओगे, तुम्हारे लिए परतिस परदा में जितना शदा अशंबव ही बना रहेगा, चुनतियों को शिवकार करो, क्योंकि इससे या तो शवलता मिलेगी या फिर सिक्षा, दोस्तों धार के विप्रित जाकर देखि अंधिये खुद मुड लेगी रास्ता, एक दिपक को जला करतो देखिए, दोस्तों मुश्किल से भाग जाना अशान होता है, पर हर पहलू जिन्दगी का इंतिहान होता है, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिन्दगी में, लडने वालों को कदमों में सारा जहान होता है तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशिफल की देनी राशिफल दोस्थों आपका सोच समझकर लेले लेना और खोसिज करके अधिकतर काम श्वेंगी निप्टाना आपको अवश ही अपने कारियों में शफल करेगा कोई रुका हुआ पेशा टुकुडों में मिलेगा परन्तु इसे आपकी आर्थे की जिदी कुछ बहतर ही हो जाएंगी इसको प्राशिफल दोस्थों आपको बता दें तो दोस्थों यहश में समाजे के रेकलापों पर अवश्य ध्यान दें ज़्यदा आत्मकेंदित होना भी मान हानी दे शकता है कभी-कभी किशी विशेग पर गहराई से जानने की आवश्यक्ता होगी दोस्तों आपको बता दें अगर आप कभी-कभी किसी विशे को गहराई से जानने कि आपकी एक्चावी आपको अपने विशेस लक्षों से भटका सकती है तो दोस्तों यश में आपको इन सब चीजों को लेकर शाहता रहना चाहिए इसको प्राइं दोस्तों यशुमे, आपके लिए जो समयाँगी यश्मे आपको बता दे की पेशे से समधित बातों पर यशुमे आपका अधिक ध्यान बना रहेगा पेशे से सम्मधी तकलिफें को दूर करने के लिए आपकी कोसिस जिसमे जारी रहेंगी और इनकी वज़ेश किसी बड़ी समस्या का शमाधान भी यश में आपको प्राप्त हो सकता है। तरीके से कारियों को शफल आप कर पाएंगे। दोस्तों किसी वरिश व्यक्ति की मदद भी यश में आपके लिए बहुत थी उत्तम शाप्त होगा। इसको प्राप दोस्तों यश में ध्यान रखें कि बच्चे का अपनी पढ़ाई शेय ध्यान भटक रहा है। मरण्यों के श जुला यह जो समय है फल देने वाला समय होगा। दिन की शुरुवात में शफलता तो आपको मिलेगी। लेकित उपर के बाद थोड़े से आपकी कटनाईयां बढ़ सकती है। काम आपका बढ़ सकता है। आपका विश्वास बनाए रखने के लिए आपको प्रिवार का खा आएके उचित मार्ग भी यह में प्रास्त होंगे। कोई पैत्रिक शम्मत्य समंदी लाब होने की योग बन रहे हैं। इसको प्राणतों से यह में आपके लिए समय होगा। घर में किशी प्रिश्वास बढ़ से आपको जो भी प्लानिंग किये हैं वह आपके लिए प्राणतों इसका कोई उचित प्रिणाम भी आपको हसले होगा। इस बात पर ध्यान दें जिसका असर आपकी श्वास पर भी पढ़ेगा। तो दोस्तों इनको लेकर यह में आपको सचेत रहना चाहिए। इसको प्राणतों से यह में आपके लिए सम्होंगे। दोस्तों आपको बढ़ादें कि सहत की तरफ ध्यान देने की आपको आवशकता होगी। काम की बातें के वज़त से आपकी भागा दोड़ी बढ़ सकती है। परिवार शे समझी जिम्मेदारी भी आपके उपर बढ़ सकती है। दोस्तों जिसके वज़त से आपको तनाव का श्वना कि बातों को पूरा करने के लिए किसी की मदद की जरण भी हैं मुझा आपको पर सकती है करवी लोगों से खुल कर मदद मांगने की आवश्छता होंगी आवश्य आपको मदद प्राप्थ होगा इसको प्राहन दोस्तों यश्मे अगर आपकी केरेट को लेकर बात करें अर्थात आपके वायशाय की तो दोस्तों यश्मे वायशाय का अस्तल पर कुछ सुधार शमंदी परिवर्टों होंगे उसमें वास्तू समस्त नेमों का अवश्य पालन करें दोस्तों याश में कोई भी महत्पूर निरले ना ले क्योंकि दोस्तों कुछ गलतियां होने की समभावना बन रही है बहतर होगा कि किसे अनुभी व्यक्ति का शलाव आप याश में अवश्य ले इसको परादोस्तों मार्केटिंग वापर शेल्स से समभी लेना चाहिए तथा वर्तमान के कारियों पर ही आपको ध्यान को केंदरे रखना चाहिए दोस्तों करमचारियों के गतिविदियों में शम्मधित परिशानी खड़ी हो सकती है प्रांदों दोस्तों तनाव लेने के बजाए शमजदारी से हल निकालना आपके ज्यादा उचित होगा तो इन पर ध्यान दें इनसे दोस्तों आप शमस्या का हल भी निकाल पाएंगे और इसको प्रांदों से यश में आपके वयशाय के लिए जो समयोंगे आपके केरेर के लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बतातें कि यश्मे खान पांच समद्री वाय शाय में देरे देरे शुदार आएगा अपने काम की एक क्योलेटी पर और ध्यान देने के आपको जरुद होंगी और फिस में भी काम की जो है बहुत अधिक अधिकता रहेगी और टाइम भी आपको यश्मे करना समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों वाय शाय के छेतर में बहुत अधिक पर्चेत परदा का शामना आपको करना पड़ेगा इसमें अपने कारे करने की परणाली में कुछ परिवर्तान लाने के आपको जरुद होंगी जलबाजी ना करके धैर पूरुन कारें को शंपन करें दोस्तों यह आपके लिए उच्छत होंगे यश्मे नोकरी में कोई परमोशन मिलने के भी योग बन रहे हैं जो भी यश्मे नोकरी में जातक हैं उनके लिए चांदी चांदी रहने वाली है इसको प्रांदों से यश्मे अगर आपकी लव लाइफ को लिकर बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जोन की तो दोस्तों यहसे में जिवन स्राथी के शाथ सम्मन आपका मधूर बना रहेगा तथा घर परिवार की जड़तों पर भी आपको ध्यान देना आपके लिए यश्मे जरूरी होगा तो इन पर जरूर ध्यान दे इसके अध्याद दोस्त परिवार पर आपका ध्यान नहीं होगा जिसके वुजह से घर में और जिस्ता भी रह शक्ती है तो दोस्तों काम के शाथ साथ साल आपको घर परिवार को भी शमे देना चाहिए इसको पूरानदों से यहाश्मे आपके लव लाइफ के लिए जियो सम्होंगे आपके सब्सक्राइब के लिए दोस्तों आपको बदा दें कि जिवन साथी के शाथ सम्मन आपका मदूर बना कर रखने में आपका योगदान जरूरी होगा प्रेम शमंदों में और अधिक शमी मुदूरता बढ़ने वाली है इसके साथ दोस्तों यह शमी अगर आपकी श्वास यान इसको परांद दोस्तों यह शमी आपके हेल्थ के लिए जोसम होंगे दोस्तों आपको बता दें कि गुश्य और वो तेजना पर आपको काबू रखना चाहिए बलड प्रेशर आदे के शमसिया बढ़ सकती है तो दोस्तों यह शमी आपको शावधन रहने की आवश्रक्ता ह रखेंगे तो आपका स्वास यह समी बहुत ही अच्छा रहेगा विश्क प्रांद दोस्तों यह में आपका भागशाली रंग रहेगा लाल और भागशाली अंक रहेगा आठ